omkareshwar में आदि पूर्वजों की 108 फीट की प्रतिमा का सीएम शिवराज ने किया अनावरण। अद्वैतलोक की राखियां। madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने आज omkareshwar में आदि पूर्वजों की 108 फीट मूर्ति का अनावरण। इस दौरान बड़ी संख्या में साधु संत और सीएम shivraj singh chouhan मौजूद रहे। उनकी प्रशंसा और अद्वैत धाम का शिलान्यास और भूमि पूजन भी किया। तीर्थनगरी omkareshwar में जगत गुरु आदि पूर्वजों की 108 फीट ऊंची प्रतिमा statue of oneness का अनावरण आज सीएम shivraj singh chouhan के हाथों हुआ। ये पूरी दुनिया में मौजूद राजकुमारियों की सबसे ऊंची प्रतिमाएं हैं। नवादा तक देश का चतुर्थ ज्योतिर्लिंग omkareshwar acharya shankara की दीक्षा स्थली है, जहां अपने गुरु गोविंद भगवत्पाद से मिले और चार साल तक उन्होंने अध्ययन किया। acharya shankara के विराट स्वरूप में समर्पण। प्रतिमा का अनावरण सबसे पहले shivraj singh से। उन्होंने अपनी पत्नी के साथ पूजा अर्चना कर हवन में भाग लिया और फिर प्रतिमा का अनावरण करने के बाद संतों के साथ प्रतिमा की प्रतिमा भी स्थापित की। सीएम shivraj singh chouhan ने इस अवसर पर एक तस्वीर साझा करते हुए लिखा, acharya shankara के विराट स्वरूप में वंदन। श्री शंकर भगवत्पाद सनातन वैदिक संस्कृति के सर्वोच्च आदर्श हैं। धर्म संस्कृति के रक्षणार्थ वे जो श्रेष्ठ कार्य हैं, वे अद्वितीय हैं। ज्ञान भूमि omkareshwar से उनके विचारों का लोक संबंध हो और संपूर्ण विश्व एकात्मता के सार्वभौमिक संदेश को आश्वस्त करें। आध्यात्मिक ऊर्जा से अनुप्राणित acharya shankara के श्री चरणों में शुभता और शुभत्व ही निहित है। संपूर्ण जगत के कल्याण का सूर्य अद्वैत के मंगलकारी विचार में ही निहित है। बारह वर्ष की आयु में omkareshwar से एक अद्वितीय भारत में वेदांत के लोक सहभागी के लिए प्रस्थान हुआ। इसलिए omkareshwar के मानधाता पर्वत पर बारह वर्ष के acharya shankara की प्रतिमा की स्थापना हुई। इस योजना के प्रथम चरण में आदि पूर्वजों की 108 फीट की मूर्ति बनाई गई है, जबकि शेष कलाकृति का भूमि पूजन होना है। adi shankaracharya जी का जीवन परिचय। adi shankaracharya जी साक्षात भगवान के रूप थे। आप केरल के साधारण ब्राह्मण परिवार में मुसलमान थे। आपके जन्म से आध्यात्मिक क्षेत्र में शोरूम रही है, जिससे अस्तित्व जीवन से कोई मोह नहीं था। डॉट गीता, उपन्यास, उपनिषद, वेदों और शास्त्रों का स्वज्ञान आपको प्राप्त हुआ था।
जिसे आपने पूरी दुनिया में फैलाया है। एफ जन्म से ही आदि शंकराचार्य जी की जीवन शैली कुछ भिन्न थी। पितृ जी ने वेद वेदांतों के इस ज्ञान को भारत के चारों ओर कोनों में फैलाया। उनका उद्देश्य प्रभु की दिव्यता से लोगों को अद्वैत की कहावत के अनुसार ब्रह्म सर्वत्र है या स्व ब्रह्म है, अर्थात ब्रह्म का मैं और मैं कौन हूँ के सिद्धांत को पितृपक्ष द्वारा प्रचारित किया गया। इसी के साथ शिव की शक्ति और उनकी दिव्यता का वर्णन किया गया है। डॉट पुरावशेषों द्वारा कथित तथ्य और सिद्धांत विशन और दिव्य अनुभव दोनों का बेजोड़ मिलन है, जो कहीं देखने को नहीं मिलता। संतान ने कभी किसी देवता का महत्व कम नहीं किया, उनकी बाहुल्यता को कम किया गया। अपने व्यक्तित्व के माध्यम से लोगों जीवन के तीन वास्तविक पूर्वजों से असहमत।